ओम शांति। सृष्टि चक्र पाँच हज़ार वर्ष बाद हूबहू रिपीट होता है, इसका कोई वैज्ञानिक प्रमाण है? कैसे हम माने? क्योंकि संसार में बहुत सारी चीज़ें बहुत बहुत पुरानी है। लाखों वर्ष, हज़ारों वर्ष, अरबों वर्ष पुराना इसे कहा जाता है। और आप कहते हैं ये सिर्फ़ पाँच हज़ार साल का ही ड्रामा है। तो हम इसको कैसे माने? तो आज हम इस विषय को परमात्मा के दृष्टिकोण से देखेंगे, विज्ञान के दृष्टिकोण से देखेंगे और संसार में प्राप्त शास्त्रों के आधार पर भी इसे देखेंगे। और पाश्चात्य जगत के जो हमारे फिलोसोफर्स हुए, उनके भी विचारों को देखेंगे। तो हम सबसे पहले इसे देखना चाहेंगे क्योंकि हमारे पास वेद उपलब्ध हैं। वेद क्या कहते हैं? ये हमारे पास वेदों के आधार पर ऋग्वेद लिखा गया है और ऋग्वेद या यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद के आधार पर इसे प्रस्तुत करने में, जो लिखकर देने में मैं सामने लेके आया हूँ, ये है हमारा सत्यार्थ प्रकाश, जो आर्य समाज का एक मुख्य ग्रंथ है। स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने वेदों के सत्य अर्थ को समझाने के लिए पुरुषार्थ किया, मेहनत की। ये उनका उत्तरार्ध है, लास्ट वाला आधा हिस्सा, और ये उसकी बिल्कुल ग्यारहवें समुल्लास की अनुभूमिका है। और इस अनुभूमिका के अंदर, उत्तरार्ध अनुभूमिका में ये जो उन्होंने बिल्कुल शुरू शुरू में ही सबसे पहले लिखा है, मैं वही लाइन आपको दिखा रहा हूँ।
उन्होंने तो कहा ही है, संदेश दिया था वेदों की ओर लौटो।
हम्म? उन्होंने कहा वेद, परंतु जो पाँच हज़ार साल की बात है, उसको हम ध्यान से देखेंगे। भूमिका में लिख रहे हैं, ये बात सिद्ध है। ये बात,
कि पाँच सहस्त्र
अरे भाई तुम ऊपर आ जाओ। ये बात सिद्ध है कि पाँच सहस्त्र वर्ष के पूर्व वेद मत से भिन्न दूसरा कोई भी मत ना था। क्यों? क्योंकि वेदोक्त सब बातें विद्या से अविरुद्ध थी। वेदों की अप्रवृत्ति मतलब वेदों का प्रयोग ना होना, वेदों के नियमों का प्रयोग ना करना, ना होने के कारण क्या हुआ? महाभारत युद्ध हुआ। महाभारत युद्ध क्यों हुआ? जब संसार के अंदर वेद विरुद्ध हुआ, जब तक पाँच हजार साल पहले वेदों से एकदम ठीक संसार चल रहा था, वेदों के नियम से चल रहा था, तो संसार में कोई वेद विरुद्ध बातें नहीं थी, संसार बहुत श्रेष्ठ था। परंतु जब वेद उक्त, फिर से ध्यान से देख रहे हैं आप इसको, जब वेदोक्त सब बातें विद्या से अविरुद्ध है और वेदों की अप्रवृत्ति, उसका हमारे जीवन में अप्रवृत्त प्रवृत्त ना होना, प्रयोग ना होना होने के कारण महाभारत युद्ध हुआ। लाइन समझ रहे हैं? और महाभारत युद्ध कब हुआ? दुनिया के दृष्टिकोण से आपसे पाँच हज़ार साल पहले, ठीक है। तो उससे पाँच हज़ार साल पहले वेद ये लिखे गए थे, ये स्वामी दयानंद जी की मान्यता है। पाँच हज़ार साल पहले जब वेद के अनुसार, वेद मत के अनुसार दुनिया चलती है तो संसार सुखमय होता है, परंतु जब वेदों की प्रवृत्ति हमारे जीवन में नहीं रहती, अप्रवृत्ति होती है, तो महाभारत होता है। बात समझ में आई है? और महाभारत जब होता है तो उसके बाद क्या होता है? सब कुछ खत्म। महाभारत में सब कुछ खत्म हो जाता है। कौरव भी खत्म, पांडव भी खत्म और यादव भी खत्म। इसको बताने की ज़रूरत है। कौरव और पांडव तो युद्ध में खत्म हो गए, और कौरव और पांडव और यादव कैसे खत्म हुए? गांधारी ने श्राप दिया। कृष्ण जब गया था गांधारी से मिलने युद्ध के बाद, तो गांधारी ने कहा कि हे कृष्ण, तुम चाहते तो युद्ध को रोक सकते थे। कहता है हाँ माते, मैं रोक सकता था, नहीं रोका ना, तुम मेरे दोनों कुलों के नाश करने के जिम्मेवार हो, इसलिए मैं तुम्हें श्राप देती हूँ कि सारे यदुवंश का नाश हो। स्वीकार है माते, कृष्ण कहते हैं। और यादवों के पेट से मुसल निकलते हैं और सारा यदुवंश नाश हो जाता है। कृष्ण भी पेड़ के नीचे मिसाइल, उन्होंने मुसल शब्द यूज किया है, उसकी कहानी उन्होंने अपनी तरफ से गढ़ दी है कि उन्होंने नाटक किया था तो उनको श्राप मिला था जिस के कारण, तो उन्होंने एक तसला यहाँ पेट में बांधा हुआ था, वो तसला के जो है ना मछली ने खाया और ऐसा, तो उस प्रकार से वो सारे यदुवंश का क्या हो गया, नाश हो गया।
मूसल क्या होता है? हाँ समझ गया।
मेन ये समझना है कि उनके पेट से मुसल निकले, जो कहानी है। परंतु एक्चुअल में मुसल को मैं आगे ये बात तो मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ, पेट से कोई मुसल नहीं निकलते। जैसे कहते हैं ना उसके पेट में कोई बात नहीं पचती।
वीडियो पहुँच
हाँ जी,
पहुँच हो गई थी वीडियो।
कोई बात नहीं। आप किसके ओ, क्या बोलते हैं, कहते हैं ना उसके पेट में बात नहीं पचती। किसके पेट में बात नहीं पचती?
और तो गई।
सभी के पेट में। पेट से बात का कोई मतलब नहीं है, पेट में कोई बात नहीं पचाई जाती,
हाँ ये
ठीक है नहीं। बात का मतलब दिमाग से है। तो जितने भी मिसाइल निकले कहां से निकले? दिमाग से निकले। जो उनको ज्ञान मिला, जो उनको समझ मिला, जिनके द्वारा उन्होंने विनाशकारी साधन बनाए, तो फिर वो तो निकलने ही थे ना, ठीक नहीं। तो एक्चुअल में ये मिसाइल शब्द है, मुसल उस समय शब्द यूज किए गए, जिनसे सारे संसार का क्या हुआ, नाश हुआ। तो कहने का भाव मेरा सिर्फ यहाँ ये है कि पांच हजार साल पहले की बात यहाँ पर भी हर पांच हजार साल बाद महाभारत होता है, इस बात को यहाँ बताने का प्रयास किया गया है। और अब हम देखेंगे, आपने पढ़ा हो या ना सुना हो, सुना हो या ना पढ़ा हो, हम्म
बैटरी बैटरी
पाँच हज़ार साल का ज़िक्र हमारे स्कंद पुराण में आता है। जागरण में आपने सुना होगा कि दो राक्षस पैदा होते हैं, मधु और कैटभ। मधु और कैटभ का नाम सुना है?
मधु के आरती में भी आता है मधु के टब दो मारे सुरभई शंकर
हाँ जी? हाँ तो ये मधु और कैटभ कैसे पैदा हुए, ये हम आपको बताएँगे यहाँ पर। ये स्कंद पुराण में लिखा है कि नारायण मोह निद्रा में सोए हुए थे, उनकी कान की मैल से दो राक्षस पैदा हुए। पाँच हज़ार साल तक उनके साथ नारायण लड़ते रहे।
मेरे को तो ये समझ नहीं आता
कि कान की मैल से राक्षस पैदा पैदा कैसे हो गए?
कान की मैल से नाभि से कभी कहीं से कहीं निकल जाते हैं।
पूरी सम उसको जो जो चीज़ लिखी है हम उसको बता रहे हैं, उसके बाद हम सच और झूठ के ऊपर चर्चा करेंगे।
हम्म।
कान की मैल से दो राक्षस पैदा हो गए और उनके साथ पाँच हज़ार साल तक लड़ते रहे।
हम्म।
जब वो उन पर लड़ने में सफल नहीं हुए, तब उन्होंने क्या किया? ब्रह्मा को बुलाया, शंकर को बुलाया, तीनों ने मिलकर ज्योति से दुर्गा को उत्पन्न किया और दुर्गा ने उन राक्षसों का वध किया।
दुर्गा माँ की आरती
अब ये कहानी तो बहुत छोटी हो गई ना, पर तो सच क्या है कि कान की मैल से भी क्या राक्षस पैदा होते हैं? बिल्कुल पैदा होते हैं। कान की मैल से ही राक्षस पैदा होते हैं, ऐसे पैदा ही नहीं होते, क्योंकि हमारी बॉडी के एंट्री पॉइंट दो हैं, आँखें और कान। जो कुछ हम देखते हैं, जो कुछ हम सुनते हैं, वो हमारे अंदर जाता है,
वो फील करते हैं बॉडी सेंस ऑर्गन
वो सब चीजें हैं। वो तो मेन मेन एंट्री पॉइंट ये है हमारे पास, ठीक है। ऐसे हम पूरी बॉडी से सेंस लेंगे, जीभ से भी लेंगे, स्मेल से भी लेंगे, सारे एंट्री पॉइंट है। परंतु जो मेन मैं देख रहा हूँ कान और आँख, ये जो हमारी जहां से भी मैसेज जा रहा है, आप इसको समझने की कोशिश करेंगे। कान की मैल से सुना, जैसे मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल देकर के आप एक चलूंगा। अब से कुछ टाइम पहले एक दिखाया गया टेलीविजन में कि है ना, न्यूज़ में, कि कैसे जो पॉलीपैक दूध आता है उसको कैसे ऊपर से बारीक काटा जाता है और दूध निकाला जाता है, पानी मिक्स किया जाता है। पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाया कि ऐसे ऐसे करते हैं। तो अब जब तक वो नहीं दिखाया था तो वो सीमित लोगों तक था ना, परंतु जब उन्होंने करके दिखाया कि कैसे उसे बहुत बारीक काटा जाता है और कैसे उसमें पानी डाल करके पैक किया जाता है, अब उसको देख करके कितने लोगों को पता लग गया,
काफ़ी लोगों को
बड़ा या घटा, समझ गया?
बड़ा।
मतलब मेरा कहने का मतलब उन्होंने देखा, उन्होंने सुना, उस गलत बात को जीवन में ले आए ना। पहले दो, दो लोग या चार लोग कर रहे होंगे, परंतु जैसे ही उसको टेलीविजन में देखा गया तो अब मैक्सिमम लोगों ने करना शुरू कर दिया होगा।
ठीक है? तो इस प्रकार से मतलब जो बुराई है वो यहाँ से हमारी बॉडी में जाती है और फिर धीरे धीरे वो हमारे जीवन के अंदर क्या करती है? डेवलप करती है। तो इस प्रकार से बुराइयाँ नारायण के जीवन में आई और पाँच हज़ार साल बाद, पाँच हज़ार साल तक युद्ध किया तो वो नारायण की आत्मा अंत में आकर जब ब्रह्मा के रूप में आती है, तब ज्योति स्वरूप परमात्मा आकर उसके द्वारा आश्रित दुनिया का क्या करते हैं? विनाश करते हैं। ठीक है क्या नहीं? इसी प्रकार से इसी इसी ऋग्वेद के समूला से ग्यारहवें समूलास का पहले पैराग्राफ में भी सेम इसी बात को रिपीट किया गया है जो अभी मैंने आपको दिखाया। इसके बाद हमारे पास आता है कि मैंने बताया आपको सुकरात और अरस्तु, ये भी जो है ना, और प्लेटो, अफलातून द फ़र्स्ट था, अफलातून के बारे में पढ़ा होगा। अफलातून सुकरात का गुरु है।
सुकरात का गुरु अफलातून।
यस, ठीक है वो सबसे पहला फिलोसोफर है। अफलातून, प्लेटो, सुकरात और अरस्तु और अफलातून।
इनके बारे में नहीं पढ़ा है। अफलातून के अफलातून के बारे में नहीं पढ़ा।
हाँ जी, हाँ, अफलातून उनका सबसे पहला है, उनसे भी ओल्ड है, ठीक है नहीं।
अच्छा।
ये अफलातून जो है आम दुनिया समझती नहीं कि अफलातून क्या है कि तू बड़ा अफलातून बनता फिरता है, ठीक है, शब्द तो सुना होगा। ये अफलातून सबसे बड़ा, उनका सबसे पहला फिलोसोफर है। वह उसका लिटरेचर बहुत कम है, उसके द्वारा जो बताया गया बहुत कम है, बहुत उसका नाम जरूर है। तो उसके बाद जो है ना हमारे पास ये प्लेटो आता है, सुकरात आते हैं, अरस्तु आते हैं। तो अरस्तु ने भी इस बात को स्वीकार किया कि सिक्स थाउज़ेंड ईयर का सर्कल है। अरस्तु को कहा जाता है पॉलिटिक्स का गुरु। उन्होंने पहली बुक लिखी, उन्होंने अपना एक सर्कल दिया, अरस्तु का उसको सर्कल बोलते हैं। उसके अंदर दिया कि जबकि उस समय उस समय प्रजातंत्र का पूरे वर्ल्ड में कहीं नामो निशान नहीं था अरस्तु के टाइम पर, और उस समय उसने लिखा कि पहले एक ही राजा होगा जो बहुत ही सबका कल्याणकारी होता है।
फिलोसफर किंग की थ्योरी दी थी उन्होंने।
हाँ जी,
फिलोसफर किंग की थ्योरी दी थी उन्होंने।
हाँ, तो उन्होंने कहा जब वो जो है ना क्या होता है कि थोड़ा सा करप्ट होता है तो उसके बाद वो पावर क्या चली जाती है, दो के पास चली जाती है। अब वो दो उसको बहुत बेस्ट चलाते हैं, वो तो दोनों जब करप्ट हो जाते हैं तो फिर ये पावर सबके पास चली जाती है। बहुत अच्छा चला रहे होते हैं, परंतु उसके बाद वो भी करप्ट हो जाते हैं। और उसने लिखा कि जो अपना अपने ये है प्रजातंत्र है, ये सबसे वर्स्ट गवर्नमेंट होगी।
हाँ डेमोक्रेसी।
डेमोक्रेसी जो है ये सबसे वर्स्ट गवर्नमेंट होगी उस टाइम से लेकर, और उसके बाद फिर ये सारी पावर एक के पास आएगी। ये उसका सर्कल है, और इस सर्कल की लाइफ उसने सिक्स थाउज़ेंड ईयर दी।
एक सर ए, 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 जो एज है और उसके गुरु सुकरात ने जो है ना वो सिक्सटी थाउज़ेंड दिया।
हम्म।
इन दोनों के मत देखिए कि गुरु और चेले में ही इतना अंतर है।
हाँ।
ऐसे ही सबके फिलोसफी है मतलब सृष्टि के चक्र के बारे में हमारे सामने आता ही है कि सृष्टि चक्र है। सृष्टि के बारे में हम जान चुके हैं कि सृष्टि अनादि और अनंत है, परंतु सृष्टि चक्र का आरंभ और अंत होता ही होता है। तो उसके बाद हमारे पास आता है कि सृष्टि चक्र के बारे में भी हमने ज़िक्र किया था, परंतु यहाँ पर आपके साथ फिर मैं थोड़ा सा शेयर करना चाहूँगा कि ये सृष्टि चक्र जो है पाँच हज़ार साल का क्यों है? सृष्टि चक्र पाँच हज़ार साल का क्यों है? ये चक्र चलता रहता है, जैसे हमने किया था कि सृष्टि का आरंभ और अंत कहाँ से होगा? सृष्टि के आरंभ और अंत को हम कहाँ से मानेंगे?
यहाँ से शुरू हो जाए कुछ हमारा ही हाँ।
कहीं से भी। हम एक चक्र को कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, जहाँ से भी शुरू करना चाहें वहाँ से शुरू कर सकते हैं। एक चक्र के लिए कोई जरूरी नहीं है कि हम यहाँ से ही शुरू करें। तो इस बात को हमें अपनी बुद्धि के अंदर बहुत अच्छी तरह से समझना है और समझते हुए फिर इसको कर सकेंगे। जैसे कि सृष्टि चक्र है, ये जो सृष्टि चक्र है हम देख रहे हैं, इस सृष्टि चक्र के अंदर संसार का, वैसे तो सृष्टि अनादि है, परंतु एक चक्र जो है ये पाँच हज़ार साल का है, ये पाँच हज़ार साल का है और ये हर पाँच हज़ार साल के बाद हूबहू रिपीट होता है। हर पाँच हज़ार साल के बाद ये हूबहू रिपीट होता है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई फर्क नहीं पड़ सकता। क्यों नहीं फर्क पड़ सकता? जैसे हमने देखा था आ, क्या बोलते हैं, मंत्र के अंदर दिखाया था, ऋग्वेद के मंत्र के अंदर, के परमात्मा के कार्य में कभी गलती नहीं होती।
हम्म।
परमात्मा के कार्य में कभी गलती नहीं होती। वो सृष्टि हर कल्प एकदम हूबहू ही बनाता है। मनुष्य अल्पज्ञ होने के कारण उसके कार्य रचना में गलती हो सकती है, परंतु परमात्मा के कार्य में कभी गलती नहीं हो सकती। देख रहे हैं, सूर्य चंद्रमसो धाता यथा पूर्व कल्प थे, पूर्व कल्प में, पूरे कल्प में जैसे रचना की थी वैसे ही रचना करता है। परमेश्वर जैसे पूर्व कल्प में रचना की थी, सूर्य चाँद विद्युत बनाए थे, पृथ्वी अंतरिक्ष बनाया था, इसी प्रकार से बनाता था, वैसे ही अब बनाए हैं और आगे भी वैसे ही बनावेगा।
इसलिए इसलिए परमेश्वर का काम बिना भूल चूक के होने से सदा एक से ही हुआ करते हैं। जो अल्पज्ञ और जिसका ज्ञान वृद्धि क्षय को प्राप्त होता है, उसी के काम में गलती होती है। मतलब ये वर्ल्ड ड्रामा हु बहु रिपीट होता है, ये ऋग्वेद ने भी एक्सेप्ट किया और आप परम पिता परमात्मा ने आके बताया कि बच्चे, ये वर्ल्ड ड्रामा हु बहु रिपीट होता है। और प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय का ये जो ज्ञान है, ये वंडरफुल ज्ञान केवल तीन लाइनों में परमात्मा ने हम सबको दिया। तीन लाइनों में। ये वंडरफुल तीन लाइनें हैं जिसको बाबा ने अपने शब्दों में लिखवाया, एक अद्भुत रहस्य। इस अद्भुत रहस्य को बहुत ध्यान से समझने वाला है, इसको जितनी बार पढ़ेंगे उतनी बार इसका राज समझ में आएगा। आप यहाँ पहली बार नहीं आए, आप पाँच हजार वर्ष पूर्व भी इसी स्थान पर इसी समय इसी प्रकार से आए थे, अब आए हैं और हर पाँच हजार वर्ष पश्चात आते रहेंगे। पहली बार नहीं आए हैं, पाँच हजार पश्चात ऐसे आते रहेंगे, क्योंकि इस सृष्टि रूपी नाटक की हर पाँच हजार वर्ष पश्चात हूबहू पुनरावृत्ति होती है। ये परमात्मा के डायरेक्ट वर्जन हैं। परमात्मा ने कहा है कि पाँच हजार साल बाद हूबहू रिपीट होता है। वो वेदों ने कहा था, ये परमात्मा ने कहा है। अब हम विज्ञान की तरफ चलेंगे कि विज्ञान इसके लिए क्या कहता है। विज्ञान के अंदर जो दुनिया के सामने आता है कि एक कार्बन थ्योरी है, ऐसी बहुत सारी थ्योरीज बनी हुई हैं जिनके आधार पर वो टाइम को डिसाइड करते हैं। कार्बन तो केवल जिसमें कार्बन होता है उसी की लाइफ के बारे में बताएगा, जिन एलिमेंट्स में कार्बन नहीं होता उसके बारे में वो नहीं बता पाता। तो ये कार्बन का फार्मूला है, मैं एक फार्मूला आपके साथ शेयर कर रहा हूं, इसी प्रकार से सारे फार्मूले हैं। छोटी सी बात बताऊँगा कि कार्बन फार्मूला बनाया गया लैब के अंदर। ये लिबी ने उन्नीस नाइनटीन फोर्टी फाइव के अंदर इस पर काम करना शुरू किया था। पाँच साल तक वो इसको स्टडी करने के बाद जो उन्होंने ये फार्मूला बनाया दिया, ये लैब में ही दिया, लैब में ही बनाया, लैब में ही टेस्ट हुआ, क्योंकि उसने थोड़े ही टाइम के लिए किसी चीज को दग रखा, क्योंकि अब इतने हजारों साल पुरानी चीज को तो नहीं रख सकते ना। उसने इस फार्मूले को डेवलप किया। क्या होता है कि जो कार, जो भी कार्बन है वो जितना रिड्यूस करेगा उस हिसाब से इसको कैलकुलेट किया जाएगा कि कितनी अब इसकी एज है, क्योंकि धीरे धीरे कार्बन जो है ना क्या होता है, कम होता जाएगा। और लास्ट में जिस समय हम उसको काउंट कर रहे हैं कितना कम हुआ, उस हिसाब से उसकी लाइफ निकाली जाती है, ठीक है ना। अब इस फार्मूले पर जब उन्होंने फार्मूला दे दिया, वो खुद भी डाउटफुल रहे, कई जगहों पर उनको स्वयं भी परिणाम नहीं मिले, एक बार करने पर दोबारा करने पर उनको रिजल्ट एक जैसा नहीं मिला, परंतु उनके दिमाग में बिग बैंग थ्योरी, विकासवादी सिद्धांत बैठा हुआ था, जिसके आधार पर उन्होंने इसको, क्योंकि लाखों साल अरबों साल पुरानी इस सृष्टि को मान रखा है, वो भी उनके दिमाग में था, तो उन्होंने अपने फार्मूले पर अड़े रहे। परंतु उसके साथ साथ अन्य वैज्ञानिकों ने उन पर रिसर्च किया और उन्होंने जो रिपोर्ट दी, उन सब की रिपोर्ट्स के आधार पर उनके किए गए टेस्टों को दोबारा रीटेस्ट किए गए, रीचेक किए गए, तो उनकी भी लाइफ में बड़ा अंतर आता है। अब जब उनकी त्रुटियाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, उस फार्मूले को देखना हो तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको क्या कहते हैं, हाँ, लिंक इसका मिलेगा, जिस लिंक से आप समझ सकेंगे। मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर कि जो नियम था, जो जिस नियम के आधार से आज दुनिया कहती है कि भी है ना वो कहाँ है, कैसे मतलब जो है ना हुआ ये, तो उसको मैं यहाँ आपके साथ दिखाने का प्रयास करूँगा। व्यवहारिक अंशांकन में त्रुटियाँ, न्यूट्रॉन में वृद्धि। इसके लिए पहली त्रुटि जो हमारे सामने रखी गई कि विश्व प्रसिद्ध बाढ़, नाभिकीय विस्फोट, कंकाल की आयु जो उन्होंने बताई थी पहली बार पचास हजार वर्ष बताई थी। जब उसे रीटेस्ट किया गया तो आ गई पाँच हजार वर्ष, ठीक है नहीं। इसके बाद नेक्स्ट जो है ना, साइबेरिया के लेना डेल्टा में एक मेमथ पाया गया, उसे बेरेसोआका में मेमथ कहा गया और कार्बन चौदह काल निर्धारण प्रणाली द्वारा उसकी लाइफ बताई गई छब्बीस हजार वर्ष पुराना बताया गया, जबकि केवल उससे 18 इंच ऊपर उसके जो पीठ मिला उसका पाँच हजार वर्ष।
बताया गया, पुराना बताया गया। वैज्ञानिक स्वयं ये स्वीकार करते हैं कि पीठ परतों के सामान्य वृद्धि के लिए 2000 से वर्षों से अधिक समय नहीं लगेगा, किंतु कार्बन 14 काल प्रणाली निर्धारण प्रणाली में 21000 वर्ष का आंकड़ा निकलता है। नंबर दो, एक कस्तूरी वृषभ के सिरों वालों, बाल सिरों वालों वालों के पेशी ऊतक की आयु चौबीस हजार वर्ष निकाली, जबकि उसी कस्तूरी वृषभ के पश्चात के बाल, मतलब ऊपर के जो सिंह के बाल हैं उसकी तो इतनी निकाल दी, और उसके जो पीछे के बाल हैं की आयु बहत्तर सौ वर्ष निकली।
एक्यूरेट नहीं है फॉर्मूला।
कस्तूरी वृद्धि तो वो तो एक ही है ना, वो तो अलग नहीं है।
हाँ।
रोलिंग वाइमिंग में पाए गए एक मेमथ के कंकाल में एक गज दंत की आयु कार्बन चौदह चौदह काल निर्धारण प्रणाली द्वारा 11,500 वर्ष निकली, जबकि उसी कब्र में पाए गए काष्ठ मतलब लकड़ी की जो आयु 5000 वर्ष निकली। डेविड जे टाइलर ने भी ये कहा कि ऐसे अनेक उदाहरण हैं कि जब सैकड़ों रेडियो कार्बन प्रयोगशाला द्वारा 1972 तक काल निर्धारण प्राचीन सामग्रियों के 15,000 तिथियों को का उन्होंने पुनः परीक्षण किया तो उन्हें पाया कि तीन को छोड़कर सभी की आयु पचास हजार वर्ष से कम निकली, दोबारा से उनकी निकाले जाने पर। यहाँ तक कि कार्बनी सत्रों के आयु भी आ, सूत्रों के आयु जिन्होंने आज तक 100 करोड़ वर्ष पुराना माना जा रहा था, उस प्रणाली द्वारा पचास हजार वर्षों के भीतर निकली थी। किंतु जो वैज्ञानिक विकास के सिद्धांत में विश्वास करते हैं उन्होंने इन सामग्रियों को की आयु खरबों वर्ष की बताई थी, किंतु ये पृथ्वी ये दर्शाते हैं कि कोई भी चीज पाँच हजार वर्षों से अधिक प्राचीन नहीं है। यहाँ तक कि अर्नाल्ड टॉयनबी ने भी, जो जी ने भी हमारे हमारे जमाने के महानतम इतिहासकार में से एक माना जाता है, कहा मानव जाति का प्रथम उद्भव लगभग 6000 वर्ष पूर्व हुआ। तो मैं देखता हूँ कि 6000 वर्ष सुकरात का भी, सॉरी अरस्तु का भी उसको प्रभाव होगा, या कुछ उसने अपनी जो स्टडी की होगी उस आधार से 6000 वर्ष बताए।
तो इनकी तो स्टडी मैंने पढ़ रखी है अरस्तु की, चाहे प्लोट प्लेटो।
डब्ल्यू एफ लिबी ने स्वयं साइंस मार्च 1961 में कहा, डब्ल्यू एफ लिबी का है ये, खुद जिसने इस, इस, इस फार्मूले को दिया, मुझे पहला झटका तब लगा, जिसने कार्बन फार्मूला निकाला वो कह रहा है मुझे पहला झटका तब लगा जब अर्नाल्ड और उनके सहकर्मी सलाहकारों ने कहा कि इतिहास केवल पांच हजार वर्ष पीछे तक जाता है।
ये डब्ल्यू एफ लिबी के वर्ड्स हैं मतलब। ठीक है नहीं, झटका लगा है उसको। एक्सेप्ट करना या ना करना एक अलग बात होती है। एक इजिप्ट विद्वान डॉक्टर पीजे वाइजमैन भी ही कहते हैं कि इस स्मार्ट ढंग से विश्व में सभ्यता का उद्भव हुआ, उससे अधिक आश्चर्यजनक कोई भी तथ्य नवीन उत्खनन से प्रकट नहीं हुआ। और कैसे ये संसार का उद्भव हुआ होगा, वो एक बड़ा स्मार्ट होगा, वंडरफुल होगा। ये खोज पूर्व अनुमानित के बिल्कुल विपरीत है। जब ये अनुमान लगा रहे ना, ये इनसे बिल्कुल विपरीत है। इन सभी उपपत्तियों के आधार पर हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि प्राचीन सामग्रियों की गलत पूर्व अनुमान के आधार पर लंबी आयु दी जाती है। पूर्व अनुमान है ना ये हमारा, जिसके आधार पर हम कैलकुलेशन करके उसको लंबी आयु, क्योंकि हमारे दिमाग में बैठा हुआ है अरबों साल पुरानी है, लाखों साल पुरानी है। आज यदि हम अपने विद्वानों को कहें कि ये सृष्टि पाँच हजार साल पुरानी है, वो एक्सेप्ट नहीं करता। उनसे पूछो कि वेद कब लिखे गए थे, लाखों साल पहले, अरबों साल पहले लिखे गए थे। परंतु प्रोफेसर रॉबर्ट एल वाइटनली न्यूक्लियर तथा यांत्रिक इंजीनियर वर्जीनिया पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट ने 15,000 रेडियो कार्बन तिथियों का अन्वेषण किया तथा सिद्धांत की दोष कमियों के कारण उनमें शोधन करके उनका परिकलन किया। इस पर पूरा अन्वेषण के आधार पर निम्नलिखित निष्कर्ष दिए गए हैं। नंबर एक, रेडियो कार्बन प्रणाली निश्चित रूप से इस बात का समर्थन करती है कि अंतरिक्ष विकिरण का आरंभ अभिनव है और रेडियो कार्बन प्रणाली सृष्टि रचना के एक ऐसे काल का समर्थन करती है जो कि आज से लगभग सात हजार वर्ष पहले का था। रेडियो कार्बन प्रणाली एक विश्वव्यापी संकट का संकेत देती है जिसका वर्णन धर्म ग्रंथों और विश्वव्यापी व्याख्यानों में तथा विश्वव्यापी भूविज्ञान साक्ष्य में मिलता है। क्या मिलता है वो मैंने वहां नहीं दिया, वो ये है कि इसके बाद विनाश भी होगा। तो ये भी इशारा यहाँ पर वो करते हैं। इन समस्त परमाणुओं की दृष्टिगत रखते हुए ऐसे समाचारों पर विश्वास करना गलत होगा कि कुछ जीवाश्मों या प्राणियों के अवशेष लाखों वर्ष पुराने हैं। वास्तव में पांच हजार वर्ष से अधिक प्राचीन कुछ भी नहीं है। अब मैं आपको एक और तथ्य आपके सामने रखने का करूंगा, जिसके अंदर हम देखेंगे कि ये दुनिया का जितना भी प्रमाणिक साहित्य है, दुनिया का जितना भी प्रमाणिक साहित्य है, वो सारा का सारा साहित्य कितने साल पुराना होगा?
ढाई हज़ार बताया आपने पहले।
हाँ जी,
आपने ढाई हज़ार बताया था।
आपके हिसाब से देखो, क्योंकि ऋग्वेद कहते अरबों साल पहले लिखे गए, शास्त्र बहुत
ना ना ऋग्वेद अरबों साल पहले नहीं है तो मेंशन है कितने साल पहले लिखे गए।
कितने साल पहले लिखे गए?
ये तीन चार हज़ार साल पहले लिखे गए।
हम्म,
तीन चार हज़ार साल पहले हज़ार इसमें तो अरबों का सवाल ही नहीं है।
हम्म कितना हो गया? मतलब आपका आइडिया से मतलब मुझे पता लगे। मैं आपको संक्षिप्त में बता देता हूँ कि आज ईसा मसीह से 300 साल पहले 300 साल पहले पाणिनि पहला व्यक्ति हुआ जिसने संस्कृत की व्याकरण लिखी।
हम्म, हाँ हाँ।
संस्कृत की व्याकरण लिखी।
क्या नाम बताया आपने?
पाणिनि,
पन्नी कहते हैं हाँ हाँ इंग्लिश में हाँ।
ठीक है पाणिनि हाँ पाणिनि पहला व्यक्ति है जिसने अष्टाध्यायी व्याकरण लिखी।
हाँ हाँ।
इससे पहले जो भी बोला गया वो केवल जैसे मैंने बोला आपको समझ में आ गया, बात खत्म।
मौखिक मौखिक रूप से।
उसको लिख दिया, जैसे भी लिख दिया, बात समझ में आ गई।
क्योंकि सबसे पहले जो पन्ने मिले वो चाइना से बनना शुरू हुए।
ठीक है ना? हाँ
तो ताम्रपत्र बनते थे उसकी लिपि अलग है।
बिल्कुल। तो उसके अंदर क्या होता है कि हमारे यहाँ पर पाणिनि की जो अष्टाध्यायी व्याकरण, उससे पहले जो लिखा गया वो जहाँ जिसने लिख दिया, मैंने जो कुछ कहा समाज के हित के लिए लिख दिया, ठीक है। अब वो जो वेद हैं वो उससे पहले लिखे जा चुके थे। उन्होंने जब लिखे या उन्होंने जो कुछ बोला, उन्होंने जो कहा, उन्होंने कोई अपनी भाषा का नाम रख के नहीं लिखा था कि संस्कृत में हम लिख रहे हैं। पाणिनि पहला व्यक्ति है जिसने संस्कृत की व्याकरण लिखी और उसने अपने व्याकरण के अनुसार भाषा का नाम संस्कृत दिया। संस्कृत का मतलब क्या है? संस्कारित, सुधरी हुई भाषा।
भाषा।
इससे पहले भाषा कोई सुधरी हुई नहीं थी ना, जैसे मर्जी था सेंटेंस जैसे बोल दिया, जैसे हम घर में बोलते हैं उसमें व्याकरण तो ना होती है, कौन सा आगे बोल दिया पीछे बोल दिया।
हम्म।
तो इसी प्रकार से जैसे भी वो बोल देते थे वेदों में उसी प्रकार की ही भाषा लिखी गई।
हम्म।
वहाँ सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट कहाँ लगने, क्या नियम है, कोई नियम नहीं था। अब उसने अपनी भाषा का नाम संस्कृत लिया। अब उससे पहले जो वेद लिखे जा चुके थे, लिखे शब्द तो वही थे, उच्चारण तो वैसे ही था, नियम नहीं था। अब उसको क्या नाम दिया जाए, तो उसको नाम दिया गया वैदिक संस्कृत। ठीक है। अब जो संस्कृत के अनुसार बोलते थे वो तो हो गए संस्कृत वाले, और जो पुराने थे वो तो हो गए वो। अब जो उस व्याकरण के नियम अनुसार बोलना जानते ही नहीं थे उनको कहा गया पाली।
हम्म। पाली भाषा हाँ बुद्ध में।
ठीक है नहीं, पाली भाषा आ गई। पाली भाषा मीन्स आम पब्लिक भाषा थी जो व्याकरण के अनुसार नहीं बोलते थे। तो वररुचि नाम का व्यक्ति आया, उसने पाली की भी व्याकरण बना दी।
हाँ।
ठीक है कि नहीं? क्योंकि जिसकी व्याकरण होती है उसे भाषा कहा जाता है। तो इस प्रकार से पाली वैसे कहा जाता है गवारों को, गाय भैंस चराने वालों को। तो पाली एक्चुअल में ग्वारों की भाषा थी, संस्कृत विद्वानों की भाषा थी। तो फिर महात्मा बुद्ध का जो साहित्य लिखा गया वो पाली भाषा में लिखा गया, जिसको सामान्य समझ सकते थे।
तो इसलिए ज़्यादा प्रचलित हुआ और संस्कृत रुक गई, क्योंकि तो विद्वानों तक ही सीमित रह गई।
हम्म।
तो जो वे, जो शास्त्र हमारे संस्कृत में लिखे गए समझ गए होंगे। तो समझो कि तेईस सौ साल पहले पाणिनि ने संस्कृत दी तो इससे पहले वेद लिखे गए।
हम्म।
ढाई हज़ार साल से पहले कुछ था ही नहीं।
हम्म।
जितने भी आप साइंस के, क्योंकि आप जो भी स्टडी कर रहे हैं तो आप इसको विस्तार से देख रहे होंगे, जितने भी साइंस के फार्मूले, इन्वेंशंस आपको मिली होंगी, एक भी इन्वेंशन ढाई हज़ार साल से पुरानी नहीं एक भी रिटर्न बुक आपको ढाई हज़ार साल से पुरानी नहीं मिलेगी।
अमेरिकन बुक का तो मैं एग्री करता
मैं, मैं आपको बता रहा हूँ, लैंग्वेज ढाई हज़ार साल से पुरानी नहीं मिलेगी, कोई भी लैंग्वेज, है नहीं। तो क्यों? क्योंकि उसके बारे में जो झूठ बोलते हैं कि लाखों साल पुरानी ये भाषा लाखों साल पुरानी बोलते रहे, हम किसी के बोलने को कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि इस बात को हमें बहुत अच्छी तरह से समझना है कि पेंजिया को देखेंगे। पेंजिया देखा है आपने?
हूँ। ज्योग्राफी में पढ़ा भी है।
सुना है? देखा भी है? देखा भी है और पढ़ा भी है, ठीक है नहीं? अब हम जरा पेंजिया को देखते हैं। यहाँ पर ये है हमारा पेंजिया, ठीक है। ये पेंजिया जो है एक ही कॉन्टिनेंट था, no America, no Africa, no Australia.
हम्म।
और ये पेंजिया टूटता है, ये पेंजिया जब टूटता है
साउथ में चल जाता है गोंडवाना लैंड
तो ये टुकड़े हो जाते हैं, ठीक है ना, सात कॉन्टिनेंट बन जाते हैं।
हम्म, सात कंटेंट बन जाता
और अभी तक भी इसको देखा जाता है कि ये स्थिर नहीं है। तो जब ये पेंजिया टूटा तो जो लोग थे तो एक ही धरती पर रहने वाले, जो लोग जिस कॉन्टिनेंट से चले गए, जिस कॉन्टिनेंट के साथ चले गए, उन्होंने सोचा हम बच गए, बाकी सारे मर गए, बाकी सभी मर गए।
हम्म।
उनके लिए तो यही था ना, कोई कोई कनेक्शन तो था ही नहीं एक दूसरे के साथ।
हम्म, हम्म,
अब वहाँ पर जहाँ वो पहुँचे वहाँ उनके पास कुछ भी नहीं था, कॉन्टिनेंट ही बिल्कुल नया था, ना तो उनके पास मकान थे, ना कोई साधन थे, ना कोई सुविधाएँ थी।
हम्म,
इसीलिए सभी कॉन्टिनेंट पर आरंभ यही दिखाई देता है कि आदि मानव था, क्योंकि उसको आधार कपड़े नहीं, कुछ नहीं। मान लो जो उन्होंने कपड़े या जो भी साधन उन्होंने यूज कर रखा था वो वही था ना। अब वो कितने टाइम तक चलता?
उसके बाद उनको तो अपना जीवन जीने के लिए नए कॉन्टिनेंट पर, नई जगह पर उन्होंने अपने को पत्थरों का बनाना, हथियार बनाना या तांबे का या नदी के किनारे जाना, गुफाओं का सहारा लेना, अपने जीवन को जीने का जो उनको स्ट्रगल करना था, सभी कॉन्टिनेंट पर एक जैसा मिला। और ये अब से ढाई हजार साल पहले हुआ। और हर कॉन्टिनेंट पर एक कॉमन बात बताई गई अपने बच्चों को। उन्होंने कहा कि हमारे पूर्वज जहां रहते थे वो गोल्डन पीरियड था, वो स्वर्णिम दुनिया थी। इसी को बाइबल के अंदर, कुरान के अंदर दिखाया गया कि जब वो पवित्र थे तो जन्नत में रहते थे, उनको जन्नत से दोज़ख में गिरा दिया गया। ये धरती के टुकड़े होना इस प्रकार का परिचायक देता है। अब उनको अपने जीवन को जीने के लिए अपनी जो व्यवस्था थी वो शुरुआत से एक किस्म से बिगिनिंग से ही करनी पड़ी। जो आज इतिहास अवेलेबल है वो यहां से अवेलेबल है। इससे पहले वाला इतिहास पूरी पृथ्वी पर किसी के पास भी अवेलेबल नहीं है। अब उसके बाद उन्होंने जैसा जैसा बोला, जब हम लैंग्वेज पढ़ते हैं, लैटिन, फ्रेंच, अरबी, फारसी, हिब्रू, संस्कृत, ये ओल्डेस्ट लैंग्वेज है। इन छह लैंग्वेज के अंदर जब हम पढ़ रहे थे तो हमें पढ़ाया गया था, हमें समझाया गया था कि सब के जो मूल शब्द है ना वो एक जैसे, जिससे ये पता लगता है कि कभी ये एक ही जगह पर रहते थे। और जितनी भी उस समय की सभ्यताएं, जो सिविलाइजेशंस मिली, मतलब उस समय के लोग दब गए बाढ़ आने के कारण, किसी कारण से, तो वो भी ढाई हजार साल पुरानी है। तो वो भी जहां दब गए उन सिविलाइजेशंस को भी जैसे खोद कर पाया गया तो ऐसे लगता है कि ये पहले कभी एक ही स्थान पर रहने वाले होंगे। उनका खाना पीना रहना सहना सब एक जैसा मिलता है। तो ये क्योंकि समानताएं उस समय की मिलती हैं। जैसे मतलब संस्कृत में बोलते हैं मातृ, तो मैटर, मदर, मात, माता, ठीक है ना। इसी प्रकार सभी भाषाओं के अंदर शब्द मिलते हैं।
जैसे human being and human is a humus से बना है, जो लैटिन वर्ड है एक।
हाँ, यस, तो मतलब ये सारे के सारे संस्कृत, लेटिन, ये जो भाषाएं थी, क्योंकि उनके पास कोई भाषा तो नहीं थी, बाकी उन्होंने वहां गए, उन्होंने अपने तरीके से लिपि बनाई, अपने तरीके से उच्चारण बनाया, उन्होंने अपने तरीके से, उन्होंने अपने तरीके से, उन्होंने अपने तरीके से, हर एक अपने अपने अलग अलग थे। और ये कब एक दूसरे के परिचय में आए? आज से सिर्फ 500 साल पहले।
ये तो
हाँ, 500 साल पहले किसी को भी नहीं पता था कि कहीं अमेरिका भी है, कहीं भारत भी है, कहीं रशिया भी है, कहीं जर्मन भी है, कहीं दूसरे कॉन्टिनेंट भी है, अरब कंट्री भी है, किसी को नहीं पता था 500 साल पहले। जो जहां थे वो वहीं थे।
क्योंकि एक दूसरे तक पहुँचने का कोई साधन ही नहीं था। चौदह सौ अट्ठानवे में, चौदह सौ अट्ठानवे में, इसलिए 500 साल दिया ना मैंने, चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डिगामा, कोलंबस, मेगस्थनीज ऐसे यात्री निकले जिन्होंने पानी के जहाज बनाए और जिनके द्वारा उन्होंने एक दूसरे कॉन्टिनेंट को इसी टाइम ही आप देखेंगे आज से 500 साल के पहले लगभग अमेरिका का पता लगा, ऑस्ट्रेलिया का पता लगा, इंडिया का पता लगा, दूसरे कॉन्टिनेंट का पता लगा।
वास्को डी गामा ने
कोई पाँच, अ, पंद्रह सौ पंद्रह में, कोई पंद्रह सौ पाँच में, कोई चौदह सौ अट्ठानवे में, मतलब इन्हीं पंद्रह बीस पच्चीस सालों के अंदर मतलब एक कॉन्टिनेंट दूसरे कॉन्टिनेंट के पहचान में आया। अब जो धरती से जुड़े हुए थे वो तो एक दूसरे के पास जा सकते थे, पर तो जो पानी से ही अलग हो गए, एयर का तो कोई साधन ही नहीं था हमारे पास, वो कॉन्टिनेंट तो दूसरे कॉन्टिनेंट के संपर्क में तब आए जब पानी का कोई साधन बने। अब पुर्तगाल से भारत की खोज करने के लिए वास्को डिगामा को क्यों सपना आया? ऐसा कुछ नहीं था कि एकदम अचानक सपना आ गया कि कोई ना कोई भारत से यात्री पानी के नाव बना करके सामान लेकर के वहां पहुंचा होगा ना,
कोलंबस निकले थे? कोलंबस अमेरिका ढूंढ लिया अमेरिका ढूंढ लिया उसने।
वो घूम करके अब वेस्ट इंडीज पहुंच गया। हाँ, मतलब वो नीचे से चला गया थोड़ा सा, मतलब मैं, मैं मेरा कहना उससे कुछ समय पहले भारत का कोई गया होगा और उसने जाकर के वहां बताया होगा कि मैं कहां से आया हूं, पर तो वो इतिहास नहीं बना पाया।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
वरना उनको क्यों ख्याल आया कि हम भी कहीं जाएं देखने के लिए,
उनका रीजन ये था कि उनका मानना था कि धरती जो है ना ऐसे सागर से ढकी हुई और हम जाएँगे तो गिर जाएँगे और खत्म हो जाएँगे।
जो भी, हाँ
तो इसलिए नहीं खोजने का प्रयास किया।
नहीं, नहीं जाते थे। मतलब वो एक अलग बात है। मतलब हमारा जो मेन मकसद जो जहां विषय है हमारा कि 500 साल पहले ही एक कॉन्टिनेंट दूसरे कॉन्टिनेंट के संपर्क में आया, ठीक नहीं, ठीक नहीं।
हाँ ये तो है। मानता हूँ मैं इस बात को।
तो ये प्रमाण है हमारे पास कि ढाई हजार साल पहले हम अलग हुए थे। और ये बेशक कितने भी सालों को बताते रहे, हमने एज को देख लिया कि पृथ्वी 5000 साल का ही चक्र दिखाई देता है, इससे बड़ा नहीं दिखाई देता। इस सर्कल को अरिस्टोटल ने भी, हमने भारतीय संस्कृति के हिसाब से भी, वेदों के हिसाब से भी और दुनिया के हिसाब से भी हम चारों तरफ से देख रहे हैं कि ये सर्कल लगभग इसी एज में आता है। और बाबा कहते बच्चे, परमात्मा खुद आके बताते बच्चे, ढाई हजार साल के बाद ये कॉन्टिनेंट टूटते हैं। परंतु उन्होंने कॉन्टिनेंट, उनका भारत, भारत पहले भारत एक खंड था, फिर ये टुकड़े टुकड़े हो गया। बाबा ने इस प्रकार से बताया। और जब टुकड़े टुकड़े हो गया तो अलग अलग धर्म, अलग अलग जाति, अलग अलग वर्ग बने। तो हमें बहुत क्लियर समझना है इस बात को कि इसमें किसी भी प्रकार का कोई डाउट रखने वाली बात नहीं रहती कि जब स्वयं परमात्मा ने बताया है कि पूरे वर्ल्ड का चक्र ये है और प्रमाण हमारे सामने है, इससे बड़ा प्रमाण और क्या चाहिए कि जो सामने है बिल्कुल वेद ढाई हज़ार साल के अंदर ही लिखे गए। इब्राहिम अब से पच्चीस सौ साल पहले आया, क्राइस्ट दो हज़ार साल पहले आया। जब इब्राहिम आया तो धर्मों में आगे शाखाएँ बनी, तो एक धर्म से फिर अनेक धर्म बनते चले गए। तो इस प्रकार से और सभी धर्मों के अंदर एक भारत सोने की चिड़िया था, स्वर्णिम दुनिया थी, और फिर अब वो दुनिया फिर से स्वर्ग बनेगी। और ये नाटक केवल और केवल पांच हजार साल का है। तो हमारे सामने आता है कि नाटक सिर्फ पांच हजार साल का है, इससे अधिक समय का नहीं है।
हाँ,
और कोई प्रश्न हो तो, इसमें कोई डाउट हो तो पूछो ताकि उसको स्पष्ट किया जाए।
नहीं। मतलब हम कंटिनेंट के जो कांटेक्ट में आए वो पाँच हज़ार साल पहले आए हैं, पाँच सौ साल पहले सॉरी।
हम्म, हाँ,
लेकिन एग्जिस्टेंस जो है इनका वो पहले पहले का है।
ढाई हजार साल पहले का है।
और जो हमारे पास जैसे पाणिनि ही या अष्टाध्यायी पाणिनि, हाँ, उसी से संस्कृत में ग्रामर लिखी,
पाणिनि तेईस सौ साल पहले आया, संस्कृत की व्याकरण लिख दी उसने, और उससे पहले वेद लिखे गए।
हाँ, वेद लिखे गए।
उस 200 साल के दौरान वेद लिखे गए, कभी भी लिखे हो,
हाँ।
है नहीं, तेईस सौ साल पहले ही, उससे पाणिनि से पहले वेद लिखे गए।
तो मतलब ये सब जो हमने देखा, जो फॉसिल
और ये रामायण और महाभारत संस्कृत में लिखे गए, तो ये तेईस सौ साल के बाद लिखे गए।
they are just a story,
hmm, the story है,
और वो जो एविडेंस है वो क्रिएट किए गए हैं।
क्रिएट किए गए।
जिस जो पत्थर पानी में तैर रहा है,
हाँ, मैंने रामायण पर बनाया है, रामायण
वो पत्थर देखा आपने? नहीं देखा?
नहीं मैंने देखा है तो दूर से देखा है, हाथ से नहीं, हाथ से नहीं लगाया कभी।
नहीं, मैंने देखा है।
हाँ
पटना में ना एक मंदिर है, वहाँ पे मेरे को जाने का मौका मिला तो वहाँ पे देखा पत्थर वो रखा हुआ है, राम लिखा हुआ है उस पर, वो तैर रहा है उस पर।
हाँ, उससे क्या मतलब फर्क पड़ता है।
हम्म,
और फिर जो इस राम सेतु के ऊपर इतना बड़ा द्वंद्व चला, मैंने उस पर वीडियो बनाया, बाकायदा प्रूफ दिए हैं, एविडेंस दिए हैं कि, और नासा के भी एविडेंस है। नासा ने कभी नहीं कहा कि ये सेतु वो था, गवर्नमेंट ने रिसर्च किया है।
हम्म,
गवर्नमेंट के रिसर्च पेपर्स भी ये कहते हैं कि वहां कभी कोई पुल नहीं था। ये सिर्फ इतनी सी बात समझनी है, आप छोटी सी बात समझ आएंगे कि कोई उबड़ खाबड़ स्थान है, ऊंचा नीचा स्थान है, और वहां पानी भर गया है। अब वो टापू ही दिखाई देंगे ना दूर दूर,
हम्म।
टापू ही तो दिखाई देंगे ना दूर दूर।
वो पत्थर पानी में तैरता है।
ऐसे भाई, ऐसे हमारे पत्थर बहुत सारे, उससे मुझे पत्थर का नाम याद नहीं आ रहा, साइंस में वो पत्थर रिसर्च किया गया है, पाया गया है कि वो पत्थर जो है उसके अंदर अंदर से जो है ना वो क्या है, खाली है, खोखला है, जिसके कारण वो तैर पाता है।
बाकी उसके कोई पुल बनाया गया ऐसा नहीं। मैं आपको सबसे बड़ा सबसे बड़ा जो है ना एग्जाम्पल, एक मैं यहाँ इसको देख रहा हूँ, ये बता रहा हूँ, कोई वीडियो लंबा हो जाएगा।
ये भगवानों की जो कहानियाँ हैं।
मेन बात हमको ध्यान देने वाली बात है कि ये रामायण का जो क्वेश्चन है वो हम अलग आपको मैं बता देता हूँ, तो यहाँ कोई क्वेश्चन है तो पूछो, क्योंकि यहाँ इस क्वेश्चन को क्यों लंबा किया जाए रामायण बना करके, ठीक है नहीं।
नहीं नहीं।
और यदि किसी प्रकार का आपके मन में डाउट हो, किसी भी प्रकार का आपके मन में प्रश्न उठता हो, तो आप प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय से संपर्क करें या nine two one three one zero six nine eight six पर अपना प्रश्न लिखेंगे। परंतु प्रश्न लिखने से पहले इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वीडियोस की लिस्ट को जरूर देख लेंगे, कहीं आपके प्रश्न का उत्तर वहां अवेलेबल हो, आपको मेरे पास प्रश्न लिखने की जरूरत ही ना पड़े, आप वहीं आपको उत्तर मिल जाए। और यदि आपका प्रश्न उसमें नहीं मिलता तो आप अवश्य भेजेंगे ताकि उस पर वीडियो बनाकर यूट्यूब पर डाला जाए, इसी प्लेलिस्ट में डाल दिया जाए, ताकि सभी को उनके प्रश्न का उत्तर सहज रीति से प्राप्त हो सके। ये आपका अधिकार भी है और आपका सेवा में सहयोग भी। ओम शांति।